हलो एवर्यवन तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी और आज की जो हमारे स्टोरी वह एगा शुड़ विजर्ड हिट मॉमी यह विस्टास का आपका पाच्वा चैप्टर है जो की लिखा गया है जॉन अब डिक के द्वारा अब डाइक बोलो अब डिक बोलो ठीक है उनके द्वारा लिखा गया है यह जो शुड़ विजर्ड हिट मॉमी है एक्चुली यह स्टोरी जो एक फादर और डाटर की है कि एक फादर जो है अपनी बच्ची को दो साल की है लेकिन जब वो दो साल की थी तब से वो कहानी सुना रहा है फादर का नाम जैक है जिसको हम फादर का जो point of view है वो उसके point of view से काफ़ी different है अब तो यह कहानी कहीं ना कहीं यही decide करती है कि बच्चों के जो देखने का नजरिया होता है दुनिया को वो माबापके नजरिया से अलग होता है तो दोनों में से कौन सही है क्या माबापको यह decide करना चाहिए कि बच्चे क् खुद डिसाइड करना चाहिए कि वो क्या करना चाहते हैं और दोनों में से कौन सही है तो इस चीज के ऊपर ये स्टूरी जो है करती है और भी इसके एस्पेक्ट है लेकिन जो बुक के अंदर एस्पेक्ट दिया गया है मैं आपके साथ सिर्फ वही डिसकस कर रहा हूं तो ज सब्सक्राइबाब सपतिने के लिए उसका नाम रॉजर होगा रॉजर को सॉल्ब्लम को सॉल्फ करने के लिए वो oud के पास जाएगा जो THOM तो उसे एक जादू गर के पास भीजेगा जादू गर उसकी प्राप्लम सॉल्फ करेगा तो उसके पास जो का तो वो पैसे मांगेगा problem solve करने की और Roger के पास हमेशा कम पैसे होंगे तो वह उसका एक उपाएं बताता है कि वहां पर एक हुआ है तुम उसके चक्कर मारो और जितने चक्कर मारोगे तो उतने पैसे मिलेंगे और वह पैसे चक्कर मारके पैसे कमा के जादुगर को देता और रहता है ठीक है लेकिन अब जैसे-जैसे जो बड़ी ओ रही ङुझे है पर क्योंकि हर चीज़ के ऊपपर क्वेशन कर रही है बच्चे जैसे जैसे बड़े होते हैं उनके दिमागे question mark आता ही आता है तो ये बहुत जरूरी इसलिए हम लोग हमेशा कहता है कि हमें अपने अंदर के बच्चे को कभी नहीं मारना चाहिए क्योंकि ये बहुत जरूरी होता है कि हम ध्यान रखे हमारे बच्चे की जो जिग्यासा होती है वो हमारे अंदर बनी रहे ठीक है तो ये चीज़ है अब बतायाओ है कि One Saturday Jack जो है स्टोरी बता रहाता है एक एनिमल की इस बार जो इसका एनिमल है वो है सकंक सकंक के अंदर बहुत बुरी बदबू होती है Roger सकंक जो है उसके अंदर बहुत बुरी बदबू होती है तो उसके साथ कोई खेलना नहीं चाहता अब क्योंकि उसके साथ कोई खेलना नहीं चाहता तो जो जंगल के लोग होते हैं उसे परिशान करते हैं चड़ाते हैं stinky skunk कहके Roger skunk वही owl के पास जाता है आउल के पास जाके अपनी story बताता है आउल उसे एक wizard के पास, यानि जादूगर के पास भीजिदेटा है जो उसको, और जब वो जादूगर के पास जाता है तो वो smell like rose कर देता है, वो उसकी rose की तऱ smell कर देता है उसके बदले वो penny माँआगता है वोई फिर penny कम होती है तो वो कूए के पास जाता है चेक कर मारता और पेनी ला करके दे दे देता और एपी हपी घर आ जाता है पर जब वो घर पहुचते है थो इसकंक की मम्मी को रोज की स्मल पसंद नहीं आती और वो बहुत एंग्री हो जाती है और वो रॉजर को दुबारा वापस लेके जाते है जादूगर के पास है और जैसे ही जादूगर घर से बाहर दिकलता है तुरंत उसके सिर पर मारती है डंडा कहलो हाथ कहलो घुसा कहलो मारती है और कहते हैं कि इसे दुबारा से इसके ओरिजिनल स्मेल में लगा रोजर जो है रोजर जो है वो दुबारा से बुरा स्मेल करने लगता है अब यहां पर ही कहानी जो है वो थोड़ी सी अलग हो जाती है रोजर फिर से बुरा बत जो नहीं चाहती कि कहानी की एंडिंग ऐसी हो उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया कि रोजर स्कंक के कोई फ्रेंड नहीं थे और अगर वो अपनी स्मेल चेंज करना चाहता था तो इसमें बुरा किया है? लेकिन उसके पापा जो थे, वो शाहते थे, कि नहीं यहीं सही, वो शाहती थी, कि नहीं, अगर जादुगर को मार पड़ी, तो जादुगर को भी मम्मी को वापस मारना चाहिए था, क्योंकि उसने तो उसके बेच्चे की help की थी लेकिन जैक कहता है नहीं मम्मी हमेशा सही होती है इसी लिए मम्मी ने जो किया वो सही किया अब देखो यहाँ पर आपके दो चीज़ आती है एक दिलाईमा टाइप का आता है एक जगा तो यहाँ पर बात यह है कि जैक जो है वो force कर रहा है कि नहीं बड़े जो कहते है वो सही कहते है जो कि जो इस बात से agree नहीं करती जो इस कहानी का अंदर main motive है वो इस तरीके से समझाया गया है कि बड़ों को अपना decision force नहीं करना चाहिए बच्चों के उपर जो को अपनी खुद की creativity है तो जो के जो point of view है वो सही है हाला कि इस कहानी का एक और point of view ये भी हो सकता है कि क्या हमें दूसरों के हिसाब से change होना चाहिए क्योंकि Roger Skunk की मा जो है वो कभी नहीं चाहती थी कि उसका बच्चा जो है दूसरों के लिए change हो वो जैसा है लोग उसे वैसे ही accept करे हाला कि कहानी में इस part को detailed में explain नहीं किया गया इसलिए मैं इस point को नहीं लूँगा कहानी का जो main motive है वो यही है बताने का कि जो माबाप है वो बच्चों के उपर कभी का और अपने decision forcefully put करते हैं जैसे कि Jack ने किया जैक ने बोला मम्मी हमेशा सही होती और इसलिए मम्मी ने जो मारा वो सही किया जादुगर को दुबारा नहीं मारना चाहिए था यह हमारी कहानी थी अब इस कहानी में जो point to remember है वो क्या-क्या है मैं फटा-फट बता देता हो ताकि आपके इस video ज्यादा लंबी ना हो जैक फैबरिकेट करता है अपने two year old daughter जोको यानि हमेशा हो एक कहानी बनाता है बताता है उसकी कहानी में एक basic plot होता है यह जो second line हो यही बोले कि उसकी कहानी में एक basic plot होता है कि main protagonist एक animal होता है जिसका नम Roger होता है और वह छोटा creature होता है जो मैंने आपको बता यही उसके पा पैसे नहीं होते तो उसे बताता है जादूगर कि कि इस तरीके से तुम और पैसे कमा सकते हो है ना नेक्स्ट एक दिन जो अपनी बेटी को Roger Skunk के बारे में कहानी बताता है कि जिसके अंदर से बहुत बुरी स्मेल आती थे और सारे जानवर उससे दूर हो जाते थे Roger Skunk क्या करता है Roger Skunk आउल के पास जाता है आउल उसे विज़र्ड के पास बेजता है और वो उसकी स्मेल को रोजिस में बदल देता है रोजर स्कंक बहुत खुश होता है, वो जंगल में आता है, वो अपने दोस्तों के साथ खेलता और सभी उससे बहुत प्यार करते हैं कि अब उसके दर से खुश्वू आ रही होती है पर जब वो घर पहुचता है तो उसकी माँ से डाटती है, यह नई स्मेल क्या अजीब सी ले आया है मदर उसे वापस विजर्ड के पास ले करके जाती है, रोजर की मदर जो है वो विजर्ड पे चीकती है और उसके सर पे मारती है लिटिल रॉजर को उसकी स्मेल वापस मिलती है और वो दुखी हो जाता है जो यानि जैक की जो बेटी है वो इस बिहेवियर से बिलकुल पसंद नहीं है वो चाहती थी कि नहीं मम्मी को भी मार पड़नी चाहिए थी विजर्ड को मम्मी को मारना चाहिए था वापस जैक कहता है नहीं यह चीज गलत है मम्मी का डिसीजन सही था ठीक अब जो की जो मा है वो अनॉइड है क्योंकि जैक जो है वो बहुँत टाइम ले रहा है स्टोरी टैलिंग में क्योंकि मैंने बता ना कि बहुत टाइम लगने लग गया था टाइरिंग क्योंकि अब वो हर चीज वो क्वेश्चन कर रही थी ठीक है और जो बिलकुल नहीं चाहती थी कि स्टोरी बिलकुल भी हैपिले आंसर करूंगा एंड थैंक्स फ़र टाइम थैंक्यू बहुत ही जल्दी अगली स्टोरी के साथ मिलते हैं ठीक है